यूपी के बांदा जिले में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां एक युवती ने अपने ही पति और उसके रिश्तेदारों पर सामूहिक बलात्कार का आरोप लगाया है। पीड़ित युवती के मुताबिक उसके साथ जबरदस्ती और प्रताड़ना में गांव के कई लोग शामिल हैं। युवती ने बताया कि गांव के इन सभी लोगों ने पति के सहयोग से मेरे साथ सामूहिक बलात्कार किया।
महीना रखा मुझे वहाँ मारते रहे, गाली देते रहे, वो ज़बरदस्ती मेरे साथ करते थे, बलात्कार भी किया करते थे, कुछ नहीं हुआ। फिर वहाँ से लेके आए, बांदा लिया। फिर बांदा में उनकी बुआ रहती है, एक गोपाल भी यहीं रहता, उनके घर में मुझे रखा गया, वहाँ भी बलात्कार मेरे साथ होता रहा। फिर वहाँ से लेके फिर मुझे कोतवाली लेके गए तो कोतवाली के पुलिस उल्टा सीधा बोलते थे, वहाँ भी मेरे साथ बलात्कार करने के लिए बोल रहे थे। बोल रहे थे तुम अगर अपने माँ बाप की तरफ बयान दोगी तुम्हारे साथ एक चढ़ेगा एक उतरेगा, इसी तरह सब बोलते थे। पुलिस वाले भी सबको ही धमकी देता। मैं डर जमालपुर कोतवाली की।
कौन से थाने की पुलिस बोलती थी ऐसे? जमालपुर थाने की पुलिस।
हाँ, कह रहे थे एक चढ़ेगा एक उतरेगा तुम्हारे, अगर तुम अपने माँ बाप की तरफ बयान दोगी तो।
क्या कह रही थी? कौन कह रहा था ये?
दरोगा बोल रहा था।
दरोगा। क्या नाम है दरोगा का?
दरोगा का नाम नहीं हम जानते हैं।
कितने दिन?
इसके बाद गांव के इन्हीं आरोपी लोगों ने योजनाबद्ध तरीके से मेरा अपहरण किया और, और मुंबई ले गए। मुंबई में मुझे पंद्रह दिन तक रखा। इस दौरान इन लोगों ने मेरे साथ बारी बारी से बलात्कार किया। विरोध करने पर मेरे साथ मारपीट की और मुझे प्रताड़ित करते रहे। कई बार स्थानीय पुलिस से मामले को बताने की कोशिश की, लेकिन स्थानीय पुलिस भी मेरे साथ उसी घर में आकर गलत व्यवहार करती थी।
अभी कोतवाल देहात से एक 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 लड़की के पिताजी यहाँ पे आए थे, जिन्होंने अपने बच्चे के साथ कतिपय लोगों के द्वारा दुष्कर्म के आरोप लगाए हैं। उस संबंध में उनका प्रार्थना पत्र ले लिया गया है और विधिक कार्रवाई थाने भेजा जा रहा है। शीघ्र ही इसमें कार्रवाई कर आपको अवगत कराया जाएगा।
मामले की जानकारी देते हुए एसपी सिद्धार्थ शंकर मीना ने बताया कि एक युवती की मां आई थी, उनके प्रार्थना पत्र के आधार पर मामला दर्ज कर लिया गया है। पूरे मामले की बहुत बारीकी से जांच की जा रही है। मामले में जो भी दोषी पाए जाएंगे उन पर कड़ी कार्यवाही की जाएगी।